कि है कि स्वागत है आप सभी का एक बार कि आपके अपने चैनल क्रियेट वेल्थ वित अभी के साथ और आज की साम हम बात करेंगे एक बहुत ही अच्छे टॉपिक पे और जो कि अभी बहुत ही अच्छी वहाँ पर दिख रही है तो हम लोग एक डिसकस करेंगे और बहुत कर लेते हैं हमने पिछले लाश्ट वीक जो भी ट्रेड लिया था मंडे हमारा कैसा रहा तो लाश्ट वीक हमने यह जिसमें सुनाटा था प्रीज में जॉंसन था और एक हमारा केपी आइटी था और उसके बाद हमने एक डिटेल इनालिस की थी बल्राम सूगर सेक्टर पर और आपने देखा उसका कमाल दो दिन पहले हम लोगों ने डिसकस किया था और जिसने भी उस दिन फ्राइडे को ही हमने कॉल दे दी थी कि सुगर सेक्टर पर बुलिस हैं और हम खुद बाई कर रहे हैं और आप लोग को अगर लगे हम पर थोड़ा ट्रस्ट है तो आप क्या है कि Sonata Software था अच्छा जहां से सपोर्ट ले रहा था हम बात कियेते कि दो दिन दो दिनों की छुट्टी ओपनिंग गल्फेंट के साथ से किया है तो वहां से उसने जंप भी दिखाया के PIT ने भी दिखाया और सब अपने लेबल पे अभी होल्ड कर रहे हैं और इंट् सबीसे अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है और प्लीज जैसे आप लोग रिस्पॉंस दे रहे हैं और मैं हमेंसे आप लोगों से एक बात है कि हमेंसे जनुन इन्फॉर्मेशन पास करेंगा कोई ये फालतू का कैट्सन लगा के कि नहीं ये आई और सी टीसी बन जाएगा ये और हां अभी इन सब में बहुत ही है निश्टील सेक्टर और इन सब में गेन बहुत ही बाकिया दीवधिम अपना प्रॉफिट बुक करते रही है ठीक है जिसमें देखिए नहीं जो चल रहा है जैसे सुगर सेक्टर में अगर कुछ नहीं सी स्टॉक चलें उसमें इंट्री करने मेरी तरफ से होते हैं तो आप लों कमेंट बदमाइ राजा अदमी है उसके बाद आता है जो यूनियन बैंक बैंक आप इंडिया तो पहला है यूनियन बैंक और दूसरा है बैंक ऑफ इंडिया इन दोनों पर मुझे बहुत ही जो मेरा वह वह काफी बुलिश नजर आ रहा है बाकी आप लोग अपना जो भी अनलेसिस है और जो भी आपका रियक्शन होगा वह प्लीज एक बार बताईएगा कि आप लोग को क्या लगता है इन में से कौन सा फाइन है अभी क्योंकि केंड़ा भी अच्छा खासा चल रहा है इंडियन बैंक भी चल रहा है और बैंक और बढ़ोधा भी एक लेवल पेया लेकिन इन दोनों में अच्छा की वीडियो ना देखो वागा के देखो लेकिन अभी मैं स्टाइटिंग में बता देता हूं कि देखो दो चीज हमारे फेवर में हैं कि प्यस्टू स्टॉक पे बुलिश होने पहला रीजन जो है एक तो आप सबको पता होगा कि बैड बैंक का जो भारत सरकार ने जो निर् 30,600 करोड का कुछ ऐसे प्रावदान किया गया है जो सिक्यूर्टी मनि गवर्मेंट प्रोवाइड कर रही है तो यह सारी चीज़े है बैड बैंक के एक दिन आप लोग अगर कमेंट करोगे तो हम पूरे डिटेल अनालिस बैड बैंक के बारे में कर लेंगे मोटा मोटी मेंटी ऑगराते हैं वह सब पर अब उल्सा सारा रिकवरी जो भी यह वह बैड बैंक के तुरू होगा तो अभी जो भी पीस एक ते ना उनकी बेलेंसी बिल्कुल क्लीन की जा रहे है लगब्लग भी चुकी है क्लीन की जा रही है अभी हम देखेंगे वारा उससे भी हम दे लेकिन अपना जो भी काम होता था जैसे अब जो भी कंपनी बैंक से लोन लेती है वो उसी से उनका जो तो चीजे आप उनके थू ही करोगे और भी आपके यह बैंक से आपने लोन लिया है तो यह जो दो कॉइंट है यह बहुत ही हमारे और यहां से रिस्क रिवार्ड बहुत ही बढ़िया है तो आई एक बार हम लोग जंदी से विजिट कर लेते हैं वीडियो लंभी ना उसके ल अब देखिए हमने देखा Union Bank of India लगवग 25,000 करोड का मार्केट कैप है क्रेंट वैलू जो इसकी चल लगी आज 37.46 के आज पास क्लोजिंग हुई है और जो बुक वैलू आप देख रहो 94.6 रुपीस तो बुक वैलू है यहां तक तो जाना ही जाना है यार और जाएगा कैसे जब चीज़ें सब कुछ इतनी सही हो गई है और गवर्मेंट में अपने रोल में इनको लेके सीरियस है तो चीज़ें जाती है और जरूर जाएंगी अब आप देखोगे इसको थोड़ा quarter and quarter देखना जादे जरूरी है अभी आप इधर देखोगे इनका देखोगे दिसंबर टुल 20 में 17,220 करोड मार्च 21 में 15,622 और जून 21 में 17,289 करोड के आसपास इन्होंने revenue जनरेट किया इसमें आप इनके profit अगर देखोगे तो जो net profit profit निगल क्या रहा है वो 1279 करोड और 1120 करोड का इनका net profit है तो इधर देख रहा हो अब यह क्या है बैंक अच्छा profit में आना स्टार्ट होगे इधर आप देखोगे माइनस में इनका result जा रहा था अभी यह profit में अच्छा growth दिखाना स्टार्ट कर दिए है तो और अगर आप इसी को annual basis में अगर आप consider करोगे तो यह में नेट profit जो है वह यह देखो जो चारो पर्टर का मिला के था मार्श 2021 का तो 2863 करोड का जो टोटल profit हुआ जो कि यह माइनस में था अभी यह प्लस में और अच्छा प्लस में हो गया है तो यह आप देख लिए अभी क्या है कि इस् कोई खत्रव दिख नहीं रहा है उसके बाद आप देखोगे तो रिजर्व पर भी आप देखो जो कि रिजर्व 2497 था वह रिजर्व अब बढ़ाकर लगवक साथ हजार करोड का रिजर्व यह रख रहा है बारोंग देखिए इनका कर्ज देना लेना और यह चीजह है तो कोई दिख्कत है नहीं लेकिन अभी जो आप देख रहो रिजर्व वह साथ हजार अठाओन हजार 227 क्रोड के रिजर्व रख रहा है अलोब रिजर्व सीज़े डबल कर दिया है तो यह चीज थी उसके बाद आप प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न आप अगर एक बार देखोगे तो प्रमोटर होल्डिंग में जैसे इदर इंट्रेस्ट कतम कर दिया था और जो प्रमोटर्स हैं प्रमोटर्स के पास 12 सरकार जो इसके में हो है तो यह अच्छी कासी हो भी है और जो पब्लीक है इनके पास भी साथ परसेंट साथ परसेंट पब्लीक के पास है तो फंडामेंटली अब सब कुछ बढ़ियां हो गया है और ठीक है ऐसे ही है उसका हम टेक्निकल देख लेंगे बैंक ऑफ इंडिया का भी ठीक होई है वीडियो लंबी हो जाएगी अग अब फटापटम इसका टेक्निकल देख लेते हैं अभी आप अगर इससे देखोगे आप अगर देखोगे तो इसने टू हंड्रेट यहमां ट्वंटी यहमां फिप्टी यहमां सब को क्रॉस करके निकल चुका है एक छोटा मोटा डिब्बी आ सकता है कॉंसलिट्वेशन के लिए तो उससे हमें घवराना नहीं है अब एक बार हम अगर सारी चीजे रिमूब कर देते हैं तो आप अगर इनका अगर आप हाई देखोगे आप देख रहे हो लाइट टाइम हाई यह 432 का हुआ करता था 2011 मिट तो अभी हम हम इतना जादे दूर नहीं जाते हैं तो अभी आप लोग देखो कि यह दो इस्टॉप लॉस आप लोगों को ध्यान में रखने हैं एक यह जो इस्टॉप लॉस है 32.95 का या इसी को में लेके चलिए वैसे तो हम एक यह जो 34 का जो इस्टॉप लॉस है यह भी बहुत स्ट्रॉंग सपोर्ट पे है कि मुझे लगता है इसको भी ब्रेक नहीं करेगा मतलब नहीं करना चाहिए करेगा तो करने को यह कुछ भी कर लेगा मेरी कौन सा सुनेगा लेकिन करना नहीं चाहिए और लॉंग टर्म का अगर आप कभी होए तो यह वाला इस्टॉप लॉस इस्टॉप लॉस को मैं 34.42 नहीं 34 का इस्टॉप लॉस इस्टॉप लॉस इसको फॉलॉप कर सकते तुरी मन्त का और अदर्वाइस इसको और मैं कहुंगा थोड़ा सा हो सकता है मार्केट में उपर नीचे होता रहेगा बोलटाइल भी है मार्केट क्योंकि वर्ड की मार्केट आप देख रहे हो त इसमें आप देखोगे तो एक यह चोटा चोटा हैंडल का कि व्यांट अगुका और दिया मैं वह मैं अधिन नहीं किया अधिया बीचकाँट दिया है तो अभिवहाई अगर अगर इसको कंसीडार कर लेते हैं राइट राइट एंड कभल राहा है अभी जो लटेस्ट में निकल के आएगा आपको मैं बताता हूँ जितना बड़ा होगा कि उतना ही हमारा टार्गेट होगा कि अभी जो हमारा 10 परसेंट यह 31 के लेबल तक का है लेकिन हमें इस छोटे से उसको नहीं फॉलो करना है हमें फॉलो करना है इसको हम पूरा हम इसको फॉलो करेंगे कि इसे हम फॉलो करेंगे एक हमारा कप इसने ब्रेक आउट दिया कि सश्टेंट रिटेश्ट किया सश्टेंट नहीं कर पाया फिर से एक ब्रेक आउट दिया सश्टेंट नहीं कर पाया फिर से नहीं ब्रेक आउट दिया और यहां से ब्रेक आउट दे रहा है तो जो हमारा में टार्गेट होगा है हम यह टार्गेट लेके चलेंगे 40% का जो अभी यह हमारा टार्गेट निकल के आ रहा है और प्राइस 51 का निकल के आ रहा है यह मुझे लगता है कि यह 3-6 माहिने लगने चाहिए इसमें क्योंकि जो कॉंसलिडेशन का टाइम हो काफी हो चुका है और 3-6 मंत में यह हमारा 40 परसंट निकल के आएगा कि मैं इसी एक्सपेक्ट से इसमें पोजीशन मनाऊंगा और मैं बैंक आफ इंडिया में तो अब लिया हूं और इसमें मैं अभी मेरे पास फंड नहीं था तो मैं कुछ सेर्स अपने निकालूंगा उसके बाद इसमें पोजीशन में बनाता हूं तो यह था इसकी एनालिसीस और फ्रेंड यह कम अगली वीडियो में बैंक आफ इंडिया के देने क्योंकि अल्रेडी वीडियो काफी बड़ी हो चुकी है तो आप लोग को अगर लाएगा ठीक उसमें भी ऐसे पैटरन बन रहे हैं और उसमें भी इंट्री लेवल है इस टॉप लॉस बगएर आप मैं एक वीडियो उस पर भी बना दूंगा ठीक है तो चलिए वीडियो को लाइक करें सिस्क्राइब करिए मिलते हैं ब्रेक के बाद जैन जै वारत